षष्ठ परिच्छेद। अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ताहमिति मन्यते। गीता तीन सत्ताईस। माया अथवा अहम आवरण के जाते ही मुक्ति व ईश्वर लाभ। विजय। महाशय, क्यों हम इस प्रकार बद्ध हुए हुए हैं? क्यों ईश्वर को देख नहीं पाते? श्री ramakrishna, जीव का अहंकार ही माया है। इस अहंकार ने सब कुछ ढक कर रखा हुआ है। मैं के मरने पर ही सब जंजाल खत्म हो जाएगा। यदि ईश्वर की कृपा से मैं अकर्ता यह बोध हो गया तो फिर वह व्यक्ति तो जीवन मुक्त ही हो गया, उसे फिर भय नहीं। यही माया अथवा अहम जैसे मेघ का स्वरूप होता है। सामान्य मेघ के कारण सूर्य दिखाई नहीं देता, मेघ के हटते ही सूर्य दर्शन हो जाता है। यदि गुरु कृपा से एक बार अहम बुद्धि चली जाती है तो फिर ईश्वर दर्शन होता है। रामचंद्र ढाई हाथ की दूरी पर हैं, वे साक्षात ईश्वर हैं। मध्य में सीता रूपिणी माया व्यवधान होने के कारण लक्ष्मण रूप जीव उसी ईश्वर को देख नहीं सकते। यह देखो, मैं इस अंगोछे से मुख के सामने ओट कर लेता हूँ, अब तुम मुझे देख नहीं सकते, फिर इतने निकट भी हूँ। इसी प्रकार भगवान सबकी अपेक्षा हमारे इतने निकट हैं, तब भी इस माया या आवरण के कारण हम उन्हें देख नहीं सकते। जीव तो है सच्चिदानंद स्वरूप, किंतु इस माया व अहंकार से उन पर नाना उपाधियां लग गई हैं और वे अपना स्वरूप भूल गए हैं। एक एक उपाधि होती है और जीव का स्वभाव बदल जाता है। जो काले किनारे की धोती पहने हुए होता है, उसे देखोगे झट उसको निधु के टप्पों की ताल आ जाती है। और ताश खेलना और टहलने जाने के समय हाथ में छड़ी, ये सब आ मिलती है। पतला सूखा सा भी यदि बूट जूता पहने तो भी तुरंत सीटी बजाना आरंभ कर देता है। सीढ़ियां चढ़ते समय साहबों की भांति फुदक फुदक कर चढ़ता है। मनुष्य के हाथ में यदि कलम हो तो कलम का ऐसा गुण है कि वह तुरंत कोई कागज का टुकड़ा मिलते ही उसके ऊपर फंस फंस करके लकीरें आदि खींचने लगेगा। रुपया भी एक विलक्षण उपाधि है। रुपया होते ही मनुष्य और एक प्रकार का हो जाता है, वह पहला मनुष्य नहीं रहता। यहाँ पर एक ब्राह्मण आया जाया करता था। वह बाहर से खूब विनयी था। कुछ दिनों पश्चात हम कोन नगर गए। हृदय संग में था। नौका से ज्यों ही मैं उतर रहा था, मैंने देखा वही ब्राह्मण गंगा के किनारे बैठा है। ऐसा लगा कि हवा खा रहा है। हमें देखकर बोला, क्यों ठाकुर, कहो कैसे हो?
उसकी बात का स्वर सुनकर मैंने हृदय से कहा, ओ रे हृदय, इस व्यक्ति के पास पैसा हो गया है, तभी इस प्रकार कह रहा है। हृदय हंसने लगा। एक मेंढक के पास रुपया था, उसका रुपया एक गड्ढे में रखा हुआ था। एक हाथी उस गर्त को लांघ कर चला गया। तब मेंढक बाहर आकर खूब क्रोध करके हाथी को लात दिखाने लगा और बोला, तेरी इतनी हिम्मत कि मुझे लांघ कर जा रहा है। रुपए का इतना अहंकार होता है। ज्ञान लाभ होने पर अहंकार जा सकता है। ज्ञान लाभ होने पर समाधिस्थ हो जाता है। समाधिस्थ होने पर ही तब अहम जाता है। वह ज्ञान लाभ है बड़ा कठिन। वेद में है कि मन के सप्तम भूमि पर जाने पर ही अहम चला जा सकता है। samadhi होने पर ही अहम चला जा सकता है। मन का वास प्रायः कहाँ पर होता है? प्रथम तीन भूमि पर, लिंग, गुदा, नाभि में। तब मन की आसक्ति केवल संसार में रहती है, कामिनी कांचन में। हृदय में जब मन का वास होता है, तब ईश्वरीय ज्योति दर्शन होता है। वह व्यक्ति ज्योति दर्शन करता हुआ कहता है, यह क्या, यह क्या? इसके पश्चात कंठ है। वहां पर केवल ईश्वरीय बातें कहने और सुनने की इच्छा होती है। कपाल भ्रू मध्य में मन के आगे चले जाने पर तब सच्चिदानंद दर्शन होता है। उसी रूप के साथ आलिंगन स्पर्शन करने की इच्छा होती है, किंतु कर नहीं सकता। लालटेन के भीतर आलोक का दर्शन तो हो जाता है, किंतु स्पर्श नहीं होता। ऐसा लगता है कि छू रहा हूं, छू रहा हूं, किंतु छुआ नहीं जाता। सप्तम भूमि पर मन जब चला जाता है, तब फिर अहम नहीं रहता, samadhi हो जाती है। विजय, वहां पर पहुंचने पर ब्रह्म ज्ञान हो जाता है, मनुष्य क्या देखता है? श्री ramakrishna, सप्तम भूमि में मन के पहुंचने पर क्या होता है, मुख से नहीं बोला जाता। जहाज एक बार काले पानी में जाने पर फिर लौटता नहीं। जहाज की खबर फिर नहीं मिलती। समुद्र का समाचार भी जहाज से नहीं मिलता। नमक की पुतली समुद्र मापने गई थी, किंतु ज्यों ही उतरी त्यों ही गल गई। समुद्र कितना गहरा है, कौन खबर देगा? जिसने देनी है वही मिल गई। सप्तम भूमि में मन का नाश हो जाता है, samadhi होती है, तब क्या बोध होता है, मुख से नहीं बोला जाता। जो मैं संसारी बनाता है, कामिनी कांचन में आसक्त करता है, वह मैं खराब है। इसके बीच में होने के कारण ही जीव और आत्मा का प्रभेद हो गया है।
जल के ऊपर यदि एक लाठी रख दी जाए तो दो भाग दिखाई देते हैं। वस्तुतः जल एक ही है, लाठी के कारण दो दिखलाई देते हैं। अहम ही वह लाठी है। लाठी उठा लो, वही एक जल ही रहेगा। बच जात मैं क्या है? जो मैं कहता है, मुझे जानता नहीं, मेरा इतना रुपया है, मेरे से बड़ा व्यक्ति कौन है? यदि चोर दस रुपए चोरी कर लेता है तो पहले तो रुपया छीन लेता है, फिर चोर को खूब मारता है, उस पर भी नहीं छोड़ता। पहरेदार को बुलवाकर पुलिस में देकर दंड दिलवाता है। बज्जात मैं कहता है, जानता नहीं, मेरे दस रुपए ले लिए थे। इतनी बड़ी स्पर्धा। विजय, यदि अहम बिना गए संसार की आसक्ति नहीं जाती, समाधि नहीं होती, तब तो फिर ब्रह्म ज्ञान का पथ लेना ही अच्छा है, जिससे समाधि होती है। और भक्ति योग से यदि अहम रहता ही है, तब तो ज्ञान योग ही अच्छा है। श्री ramakrishna, दो एक जनों की ही चाहे समाधि होती है और अहम जाता है, किंतु प्रायः अहम जाता नहीं। हजार विचार करो, अहम घूम फिर कर आ ही जाता है। आज पीपल का वृक्ष काट दो, कल फिर सुबह देखोगे कोपल निकल आई है। बिल्कुल यदि मैं जाता ही नहीं तो रहे साला दास मैं बनकर। हे ईश्वर, तुम प्रभु, मैं दास, इसी भाव में रहो। मैं दास, मैं भक्त, इस प्रकार के मैं में दोष नहीं है। मिठाई खाने से अम्ल रोग हो जाता है, किंतु मिश्री मिठाई में नहीं है। ज्ञान योग बहुत कठिन है। देहात्म बुद्धि बिना गए अहम बुद्धि नहीं जाती। इसीलिए कलयुग के लिए भक्ति योग है। भक्ति पथ सहज है। आंतरिक व्याकुल होकर उनका गुणगान करो, प्रार्थना करो, भगवान को प्राप्त करोगे, कोई संदेह नहीं। जैसे जल राशि के ऊपर बांस न रखकर एक रेखा खींची हुई है, जल जैसे दो भाग हो गया है, फिर रेखा अधिक देर तक नहीं रहती। दास मैं या भक्त का मैं या बालक का मैं, ये मानो मैं की रेखा मात्र है। सप्तम परिच्छेद। क्लेशोऽधिकतरस्तेषाम् अव्यक्तासक्तचेतसाम् अव्यक्ता हि गतिर्दुःखं देहवद्भिरवाप्यते। गीता बारह पाँच। भक्ति योग युग धर्म, ज्ञान योग बड़ा कठिन। दास मैं, भक्त का मैं, बालक का मैं।
विजय, श्री ramakrishna के प्रति। महाशय, आप बज्जात मैं का त्याग करने के लिए कहते हैं, दास मैं में दोष नहीं? श्री ramakrishna, हाँ, दास मैं अर्थात मैं ईश्वर का दास हूँ, मैं उनका भक्त हूँ। यह अभिमान रहना चाहिए, इसमें दोष नहीं, अपितु इससे ईश्वर लाभ होता है। विजय, अच्छा, जिसका दास मैं है उसके काम क्रोधादि कैसे होते हैं? श्री ramakrishna, ठीक भाव यदि होता है तब तो फिर काम क्रोध केवल आकर मात्र रहते हैं। यदि ईश्वर लाभ के पश्चात दास मैं अथवा भक्त का मैं रहता है तो वह व्यक्ति किसी का अनिष्ट नहीं कर सकता। पारसमणि छू लेने के पश्चात तलवार सोना हो जाती है। तलवार का आकार रहता है किंतु किसी की हिंसा नहीं करती। नारियल के वृक्ष के पत्ते सूख कर झड़ते हैं, केवल निशान मात्र रह जाते हैं। उन्हीं निशानों से यही पता लग जाता है कि एक समय यहाँ पर नारियल के पत्ते थे। उसी प्रकार जिसे ईश्वर लाभ हो गया है उसके अहंकार का दाग मात्र रह जाता है, काम क्रोध का आकार मात्र रहता है। बालक की अवस्था हो जाती है। बालक जैसे सत्व रज तम गुणों में से किसी भी गुण के बस में नहीं होता है। बालक को किसी भी वस्तु के ऊपर आकर्षण होते हुए जितनी देर लगती है, उसको छोड़ते हुए भी उतनी ही देर लगती है। पांच रुपए का एक कपड़ा तुम धेले की गुड़िया से भुलाकर ले सकते हो, किंतु प्रथम तो तब बहुत जोर से कहेगा, नहीं मैं नहीं दूंगा, मेरे पिता ने खरीद कर दिया है। बालक के लिए वैसे तो सभी समान होते हैं, यह बड़ा वह छोटा ऐसा बोध नहीं होता। तभी जाति विचार नहीं होता। माँ ने कह दिया है वह तेरा दादा है, फिर वह चाहे बढ़ई ही हो, एक थाली में बैठकर खाना खा लेगा। बालक को घृणा नहीं होती, शुचि अशुचि बोध नहीं, शौच जाकर मिट्टी से हाथ नहीं धोता। कोई कोई samadhi के बाद भी भक्त का मैं दास मैं लेकर रहते हैं। मैं दास तुम प्रभु, मैं भक्त तुम भगवान। भक्त का यह अभिमान रहता है, ईश्वर लाभ के पश्चात भी रहता है। सब मैं नहीं जाता, और फिर यही अभिमान अभ्यास करते करते ईश्वर लाभ हो जाता है। इसी का नाम है भक्ति योग। भक्ति का पथ पकड़कर जाने से ब्रह्म ज्ञान हो जाता है। भगवान सर्वशक्तिमान है, ऐसा सोचने पर ब्रह्म ज्ञान भी दे सकते हैं। भक्त प्रायः ब्रह्म ज्ञान नहीं मांगता। मैं दास तुम प्रभु, मैं लड़का तुम माँ, यह अभिमान रखना चाहता है। विजय, जो लोग वेदांत विचार करते हैं वे भी तो उनको प्राप्त करते हैं। श्री ramakrishna, हाँ, विचार पथ से भी उन्हें प्राप्त किया जाता है, इसको ही ज्ञान योग कहते हैं। विचार पथ बड़ा कठिन है। तुम्हें तो सप्तभूमि की बात बताई थी। सप्तम भूमि पर मन के पहुंच जाने पर समाधि होती है। ब्रह्म सत्य, जगत मिथ्या, इसका ठीक बोध होने पर मन का लय होता है, समाधि होती है। किंतु कलयुग में जीव के अन्नगत प्राण है। ब्रह्म सत्य, जगत मिथ्या, यह कैसे बोध होगा? वैसा बोध तो देह बुद्धि के बिना गए नहीं होता। मैं देह नहीं, मैं मन नहीं, मैं चौबीस तत्व नहीं, मैं सुख दुख के अतीत हूं। तब फिर मुझे रोग, शोक, जरा, मृत्यु कैसे? ऐसा बोध कलयुग में होना कठिन है, चाहे जितना भी विचार करो। कहाँ से देह बुद्धि आकर दर्शन देने लगती है? पीपल का वृक्ष अभी काट दो, मन में सोचा कि जड़ समेत उखड़ गया है, किंतु उसके दूसरे दिन ही सुबह देखोगे वृक्ष की एक फुनगी निकल आई है। देहाभिमान जाता नहीं। तभी कलयुग के लिए भक्ति योग अच्छा और सहज है। चीनी बनना मैं नहीं चाहता, चीनी खाना पसंद करता हूं। मेरी ऐसी इच्छा तो कभी भी नहीं होती कि कहूं मैं ब्रह्म हूं। मैं कहता हूं तुम भगवान हो, मैं तुम्हारा दास हूं। पंचम भूमि और षष्ठ भूमि के बीच में खेलना अच्छा है। षष्ठ भूमि पार करके सप्तम भूमि पर बहुत देर ठहरने की मेरी साध नहीं होती। मैं उनका नाम गुणगान करूंगा, यही मेरी साध है। सेव्य सेवक भाव खूब अच्छा है। और देखो, गंगा की ही लहर सब कहते हैं, लहर की गंगा कोई नहीं कहता। मैं ही वह हूं, यह अभिमान अच्छा नहीं है। देहात्म बुद्धि रहते हुए जो ऐसा अभिमान करता है उसकी विशेष हानि होती है, आगे बढ़ नहीं सकता, क्रमशः अधः पतन हो जाता है। दूसरों को ठगता है और फिर अपने आप को ठगता है, अपनी अवस्था समझ नहीं पाता। किंतु खाली भक्ति करने से ईश्वर प्राप्त नहीं होते। प्रेमा भक्ति न हो तो ईश्वर लाभ नहीं होता। प्रेमा भक्ति का और एक नाम है राग भक्ति। प्रेम अनुराग बिना हुए भगवान लाभ नहीं होता। ईश्वर के ऊपर प्यार हुए बिना उन्हें प्राप्त नहीं किया जाता। और एक प्रकार की भक्ति है, उसका नाम है वैधि भक्ति। इतना जप करना होगा, उपवास करना होगा, तीर्थ पर जाना होगा, इतने उपचारों से पूजा करनी होगी, इतने बलिदान देने होंगे, इत्यादि वैधि भक्ति है। ये सब करते करते क्रमशः राग भक्ति आ जाती है। किंतु जब तक राग भक्ति नहीं होती तब तक ईश्वर लाभ नहीं होता।
उन पर प्यार होना चाहिए। संसार बुद्धि एकदम चली जाएगी और उनके ऊपर सोलह आना मन हो जाएगा, तभी उन्हें पाओगे। किंतु किसी किसी को राग भक्ति अपने आप ही हो जाती है, स्वतः सिद्ध, बचपन से ही होती है। बालकपन से ही ईश्वर के लिए रोता है, जैसे प्रहलाद। विधिवादीय भक्ति जैसे हवा प्राप्त करने के लिए पंखा करना, हवा के लिए पंखे का प्रयोजन होता है। ईश्वर के ऊपर प्यार आएगा, इस कारण जप तप उपवास आदि। किंतु दक्षिणी हवा अपने आप बहती है तो लोग पंखा छोड़ देते हैं। ईश्वर के ऊपर अनुराग, प्रेम अपने आप आ जाने पर जप आदि कर्म त्याग हो जाता है। हरि प्रेम में मतवाला हो जाने पर वैधि कर्म कौन करेगा? जब तक उनके ऊपर प्यार नहीं पैदा होता, तब तक भक्ति कच्ची भक्ति है। उनके ऊपर प्यार आने पर तब उस भक्ति का नाम है पक्की भक्ति। जिसकी कच्ची भक्ति होती है, वह ईश्वर की बातों और उपदेशों को धारण नहीं कर सकता। फोटोग्राफर के कांच पर यदि स्याही अर्थात सिल्वर नाइट्रेट लगी हुई हो तो फिर तो जो छवि पड़ती है वह रह जाती है। किंतु सादे कांच के ऊपर हजारों छवियां ही पड़े, एक भी नहीं ठहरती। तनिक सा सरकाते ही जैसा कांच था वैसा ही कांच रहता है। ईश्वर के ऊपर प्यार न रहे तो उपदेश की धारणा नहीं होती। विजय महाशय, ईश्वर को प्राप्त करने के लिए, उनके दर्शन करने के लिए भक्ति होने से ही हो जाता है। श्री ramakrishna, हाँ, भक्ति के द्वारा ही उनका दर्शन होता है, किंतु चाहिए पक्की भक्ति, प्रेमा भक्ति, राग भक्ति चाहिए। वह भक्ति आने पर ही उनके ऊपर प्यार आता है, जैसे लड़के का माँ के ऊपर, माँ का पुत्र के ऊपर, स्त्री का पति के ऊपर प्यार। यह प्यार यदि राग भक्ति आ जाने पर स्त्री, पुत्र, आत्मीय कुटुंबियों के ऊपर वैसा माया का आकर्षण नहीं रहता, दया रहती है। संसार विदेश लगता है, केवल एक कर्म भूमि मात्र बोध होता है। जैसे देश के गांव में घर है, किंतु कलकत्ता में कर्म भूमि है। कलकत्ता में मकान लेकर रहना पड़ता है कर्म करने के लिए। ईश्वर पर प्यार आने पर संसार आसक्ति, विषय बुद्धि एकदम चली जाएगी। विषय बुद्धि का लेश मात्र भी रहने पर उनका दर्शन नहीं होता। दिया सलाई अगर गीली हो तो हजार घिसने पर भी किसी प्रकार से भी नहीं जलेगी, केवल ढेरों तीलियों का नुकसान हो जाएगा। विषयासक्त मन भीगी दिया सलाई है।
श्रीमती राधिका ने जब कहा, मैं कृष्णमय देख रही हूँ, सखियाँ कहने लगी, कहाँ? हम तो उनको देख ही नहीं पा रही। तुम क्या प्रलाप कर रही हो? श्रीमती बोली, सखी, अनुराग अंजन नेत्रों में लगाओ, उन्हें देख सकोगी। विजय के प्रति तुम्हारे ब्राह्म समाज के गाने में है। हे प्रभु, बिना अनुराग के तुम्हें जाना नहीं जाता, चाहे कितना ही यज्ञ याग क्यों ना करे। यही अनुराग, यही प्रेम, यही पक्की भक्ति, यही प्यार यदि एक बार हो जाए, तब तो फिर साकार निराकार दोनों का ही साक्षात्कार हो जाता है। विजय, ईश्वर दर्शन कैसे होता है? श्री ramakrishna, चित्त शुद्धि हुए बिना नहीं होता। कामिनी कांचन में मन मलिन हुआ रहता है, मन पर मैल जमी रहती है। सुई पर कीचड़ लिपटी हुई हो तो उसे चुंबक नहीं खींचता। मिट्टी कीचड़ धो दिए जाने पर तब चुंबक खींचता है। मन का मैल वैसे ही आँखों के जल से धो दिया जाता है। हे ईश्वर, मैं अब फिर ऐसे कार्य नहीं करूँगा। ऐसा कहकर यदि कोई अनुताप से क्रंदन करे तो फिर मैल धुल जाती है। तब ईश्वर रूप चुंबक पत्थर मन रूप सुई को खींच लेते हैं। तब samadhi होती है, ईश्वर दर्शन होता है। किंतु हजार चेष्टा करो, उनकी कृपा हुए बिना कुछ नहीं होता। उनकी कृपा न हो तो उनका दर्शन नहीं होता। कृपा क्या सहज में ही हो जाती है? अहंकार एकदम त्याग करना होगा। मैं करता, ऐसा बोध रहने से ईश्वर दर्शन नहीं होता। भंडार में एक व्यक्ति हो, तब घर के मालिक को यदि कोई कहे, महाशय आप आकर सामान निकाल दीजिए, तब वह मालिक कहता है, भंडार में तो एक व्यक्ति है, मैं फिर जाकर क्या करूँगा? जो स्वयं कर्ता बना बैठा है उसके हृदय में ईश्वर सहज में नहीं आते। कृपा होने पर ही दर्शन होता है। वे ज्ञान सूर्य हैं, उनकी एक ही किरण से इस जगत में ज्ञान का आलोक पड़ रहा है। इसीलिए हम परस्पर जान सकते हैं और जगत में कितनी प्रकार की विद्याएँ उपार्जन करते हैं। अपना प्रकाश यदि एक बार वे अपने मुख पर स्वयं ही रखें तो फिर दर्शन लाभ होता है। सार्जेंट साहब अर्थात लालटेन मैन रात के अंधेरे में लालटेन हाथ में लेकर घूमता है। उसका मुख कोई नहीं देख पाता, किंतु उस प्रकाश से वह सबका मुख देख लेता है और सब परस्पर मुख देख पाते हैं।
यदि कोई लालटेन मैन को देखना चाहते हैं तो फिर उससे ही प्रार्थना करनी चाहिए। कहना चाहिए, साहब कृपा करके एक बार प्रकाश अपने मुख के ऊपर घुमाओ, आपको एक बार देखो। ईश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए, ठाकुर कृपा करके ज्ञान का प्रकाश अपने ऊपर स्वयं एक बार रखो, मैं आपका दर्शन करूं। घर में यदि प्रकाश न जले तो वह दरिद्रता का चिन्ह है। तभी हृदय में ज्ञान का आलोक जलाना चाहिए। घर में ज्ञान दीप जलाकर ब्रह्ममयी का मुख देखो। विजय संग में औषध लाए हैं, ठाकुर के सम्मुख सेवन करेंगे। औषध जल से खानी है। ठाकुर ने जल मंगवा दिया। ठाकुर अहेतुक कृपा सिंधु। विजय गाड़ी का भाड़ा, नौका भाड़ा देकर आ नहीं सकते। ठाकुर बीच बीच में लोगों को भेज देते हैं और आने के लिए कहते हैं। अब की बार बलराम को भेजा था। बलराम गाड़ी भाड़ा देंगे। बलराम के संग विजय आए थे। संध्या के समय विजय, नवकुमार और विजय के अन्य संगी बलराम की नौका में फिर चढ़ गए। बलराम उन्हें बाग बाजार के घाट पर पहुंचा देंगे। मास्टर उसी नौका में चढ़ गए। नौका बाग बाजार के अन्नपूर्णा घाट पर आ पहुंची। जब बलराम के बाग बाजार के निवास स्थान के निकट वे लोग पहुंचे, तब ज्योत्सना थोड़ी थोड़ी उदित हुई थी। आज शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है। शीतकाल, थोड़ा थोड़ा शीत लगता है। ठाकुर श्री ramakrishna के अमृतोपम उपदेश स्मरण करते करते और उनकी आनंद मूर्ति हृदय में धारण करके विजय, बलराम, मास्टर आदि अपने अपने घरों को लौटे।